हेलो जय हिंद दोस्तों, तैयार हो जाए एक और Vacancy के लिए। जी हाँ साहिबान, पहले आओ पहले पाओ की ये Vacancy रहने वाली है। अगर आप भी दसवीं पास है तो देरी किए बिना ही दोस्तों इस Vacancy के लिए आप भी निकल पड़िए। इसके लिए 9 अप्रैल को दोस्तों आपकी ये लास्ट डेट रहने वाले हैं। इस दिन आपका इंटरव्यू होगा और सिलेक्शन भी इसी दिन बता दिया जाएगा। इस फॉर्म के लिए आपसे कोई भी एप्लीकेशन फीस चार्ज नहीं ली जा रही है। तो बढ़िया ये Vacancy आपके लिए रहने वाले हैं। एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी की ओर से Vacancy जारी कर दी गई है। आपका दोस्तों एप्लीकेशन ऑलरेडी स्टार्ट हो गया है। लास्ट डेट की बात करें तो 9 अप्रैल इसकी लास्ट डेट रहने वाले हैं। इसके अंतर्गत जैसा कि मैंने बोला था कि फीस पेमेंट, तो फीस पेमेंट आपसे कुछ भी नहीं लिया जा रहा। इसके अंतर्गत बात करें एग्ज़ाम की, तो एग्ज़ाम भी इसके अंतर्गत आपका नहीं रहने वाला है। यानी दोस्तों ये डायरेक्ट Recruitment आपकी रहने वाले हैं। एलिजिबिलिटी की बात करें तो दसवीं पास आप होना चाहिए। इसके अंतर्गत आपको कौन कौन कैंडिडेट आवेदन कर सकता है, तो दोस्तों दसवीं पास वो आवेदक जिनको कृषि का नॉलेज है। सैलरी आपकी सोलह हज़ार रुपये पर मंथ आपकी मिलने वाली है। इसके लिए मैं आपको दोस्तों ऑफिशियल नोटिफिकेशन भी अभी शो करने वाला हूं, तो दोस्तों वो ज़रूर चेक कीजिएगा। एज लिमिट की बात करें तो 9 अप्रैल को दोस्तों आपकी मिनिमम एज 18 साल होनी चाहिए। मैक्सिमम एज इसके अंतर्गत नहीं रखी गई है। इसके लिए भी दोस्तों आपको मैं एक बार वापस नोटिफिकेशन के ऊपर लेके चलूँगा ताकि आपको कोई दिक्कत ना रहे। सिलेक्शन प्रोसेस आपका बता देता हूं कि इसमें वॉक इन इंटरव्यू आपका रहने वाला है। इंटरव्यू डेट है आपकी 9 अप्रैल 2024। इसके लिए दोस्तों आपको अपने डॉक्यूमेंट्स तैयार कर लेने हैं, जो ओरिजिनल एजुकेशन सर्टिफिकेट हो गया, आधार कार्ड हो गया, ये सारी चीज़ें आपको तैयार करके रख लेना है ताकि आप इंटरव्यू के लिए जैसे ही जाओ उस इंटरव्यू में आप क्वालिफिकेशन पार कर पाओ। उसके लिए दोस्तों आपको 9 अप्रैल को इंटरव्यू के लिए जाना होगा। तो इंटरव्यू वाली वेन्यू कौन सी रहेगी वो वेन्यू आप ज़रूर नोट करके रख लीजिए, क्योंकि मैं उसको आपको बताने वाला हूँ कि वो कौन सी रहेगी। वो दोस्तों थोड़ा सा वेट कीजिएगा, क्योंकि जैसे वो हम ऑफिशियल नोटिफिकेशन के ऊपर चलता हूँ तो वहाँ पर आपको बता देता हूँ। इससे पहले चैनल पर आप नए हो तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, ताकि इससे हमें भी मोटिवेशनल मिलता है दोस्तों, और हम भी आपके लिए नई नई Vacancy लाते रहते हैं। तो चलिए दोस्तों अभी चलते हैं इसके ऑफिशियल नोटिफिकेशन।
तो दोस्तों आ गए हैं हम इसके ऑफिशियल नोटिफिकेशन के ऊपर जो आया है रिवाइलिंग ग्रीन रिवोल्यूशन सेल की ओर से। इसके अंतर्गत दोस्तों पूरा बता दिया गया कि आपकी टोटल Vacancy कितने रहने वाली है। तो दोस्तों टोटल Vacancy 34 आपकी इसमें बताई गई है। आपका जो इंटरव्यू रहने वाला होगा वो होगा दोस्तों executive director Punjab agriculture university Ludhiana के अंतर्गत होगा। 9 अप्रैल को आपको आना होगा, सुबह 10 बजे आपका टाइमिंग दिया गया है। डिस्ट्रिक्ट वाइज इसके अंतर्गत वैकेंसियां रहने वाले हैं, लेकिन ऑल ओवर इंडिया कैंडिडेट इसमें अप्लाई कर सकते हैं, वो ज़रूर थोड़ा सा नोट कीजिएगा। इसके अंतर्गत कौन सी डिस्ट्रिक्ट के अंतर्गत आपको नौकरी लगना है वो आप खुद नोट कर पाएंगे। इसके अंतर्गत और मैंने आपको बता दिया कि इसके अंतर्गत आपको फार्मर्स से मीटिंग करना होगा, उन फार्मिंग जो फार्मिंग के बारे में उनको बताना होगा। ये सारी चीज़ें इसके अंतर्गत आती है। इसके अंतर्गत बात कर लेते हैं आपकी मैंने सैलरी आपको बता दिया कि सोलह हज़ार आपको मिलने वाली है। क्वालिफिकेशन की बात करें तो 10th पास कैंडिडेट इसमें आवेदन कर पाएंगे। इसके अलावा दोस्तों इसमें जो प्रेफरेंस है वो किसको दी जाएगी,
जो कैंडिडेट एग्रीकल्चर से संबंधित ज्ञान रखता है उसको इसमें थोड़ा सा नॉलेज है, उसको थोड़ा सा दोस्तों प्रेफरेंस इसमें दी जाएगी। इसके अंतर्गत ये नोटिफिकेशन अगर आपको चाहिए तो आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप में जुड़ सकते हैं और वहां से ले सकते हैं। इसके लिए फ़िलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।